बिस्मिल्ला रख्मान रहीम असलाम अलेकुम कैसे हैं बचो ग्रेड थ्री की किताब सदा बहार से आज हम पढ़ेंगे बिस्मिल्ला रख्मान रहीम सफ़ा नंबर 18 पे आज हम नज़्ब पढ़ते हैं कच्छवे कच्छवे एक दर्याई जानवर कच्छवा हमने देखा है दीरे दीरे चलता है कच्छवा गिर्गट और गड़े आल एक गराने हैं एक गराने के हैं लाल उपर है हड़ी का खोल कैसी नेमत है अनमोल होते नहीं कच्छवे के दान साबत गजा खाती है आंत नदियों रेगिस्तानों में जंगल में मेदानों में बीच समुंदर दलदल में पानी के हरचागल में उसका रहना सेहना है मेहनत उसका गहना है चलता है ये मीलों मील उमर है उसकी बड़ी तवील कुछ कच्वे तो छोटे हैं और कुछ कच्वे मोटे हैं कीचर का जो कच्वा है वजन में कद में छोटा है वरना कच्वे समुंदर के होते हैं अक्सर मन बर के कच्वे की जो मा है वो अंडे रेत में देती है बच्चे जब भी निकलेंगे पानी की जानिब बागेंगे जी इसके शायर हैं जमील अल्वी दीरे दीरे आइस्ता आइस्ता गिरगट किरला घड़े आल मगरमच की तरह का जानवार एक गराने एक ही गर के लाल फर्जन लड़का बेटा खोल छिलका उपर का घुलाफ अनमोल कीमती नयाब रेगिस्तानों सहरा में मेदानों हमवार सता सता जमीन बीच दर्मियान दलदल कीचड या गलाबा चागल छोटी बोतल पानी रखने का बरतर यो छोटी छोटा मश्कीजा गहना जेहवर तवीर लंबी बागें दोड़ें जानी तरफ जी बज़ो आपने इनके ने अलफाज और अलफाज के मानी सुने उम्मीद है आप लोगों को अच्छे तरीके से याद हो गये होंगे अब आपने इनके ने अलफाज और अलफाज के मानी अपनी नोट बुक पे लिखने हैं और याद करने हैं अल्हाफीज